भारत, विचारकों, मनेशियों, संतों और साधकों की सम्रिध परंपरा से सिंचित भूमी, अंगिनत पुन्यात्माओं के तत्वदर्शी चिंतन और विराट विचारों की निरंतर्ता ने दी है, हमें एक गौरोशाली विरासत. आज जब देश, आजादी के इस अम्रित काल में हमारे यशस्वी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के नित्रित्व में तेज गती से विश्व पटल पर आगे बढ़ रहा है, तो हमारी सम्रित विरासत हमें लगातार प्रेरणा देती है, उर्जा देती है. हमारी इस विशिष्ट विरासत के एक सशक्त आधार स्तंब हैं, वेदों के प्रकांड ग्याता और समाज में सकारात्मक बदलाव लाने में अविस्मरिनी ये योगदान देने वाले महर्शी दयानंद सरस्वती जी. सन 1824 में जन में दयानंद जी का युगावतरन उस दोर में हुआ, जब देश, सैकणों वर्षों की सामाजिक सांस्कृतिक चुनावतियों और आपनिवेशिक बंधनों से घिरा था, इस कारण समाज में कई कुरीतियों और कुप्रताओं का प्रभाव भी बहुत अधिक हो गया था, ऐसे समय में अनेक संतों, समाज सुधारकों और संगठनों ने अभूत पूर्वकार्य किया, जिन में महर्शी दयानंद सरस्वती जी का नाम अग्रगण्य है, महर्शी जी ने ना सिर्फ समाज में व्याप्त बुराईयों पर तार्किक प्रहार किया, बलकि जन ज जाग्रिती की अलख जगा कर बुराईयों के समूल उन्मूलन के लिए अपना संपूर्ण जीवन अर्पित कर दिया, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा अम्रित काल में बताये गए पंच प्राण में, महर्शी दयानंद जी के विचार भली भांती जलगते हैं विक्सित भारत, गुलामी की मानसिक्ता से मुक्ति, विरासत पर गर्व, एक्ता और एक जुट्टा तथा नागरिक कर्तवे के पंच प्राण एक प्रकार से दयानंद जी के महान विचारों को रिखांकित करते हैं गुजरात की धर्ति परजन में महर्शी दयानंद जी ने समाज का ल्यान के लिए 19 वर्ष की आयू में ग्रहत्या किया और जीवन के उद्देश को पूरा करने के लिए देश भ्रमन किया ततकालीन परिस्थितियों को समझने के लिए उन्होंने देश, धर्म, संस्कृती, सभ्यता, इतिहास और भूगोल का गेहन अध्यायन किया महर्शी दयानंद जी ने देश में राष्ट्रियता के भाव को लगातार जागरत किया उन्होंने भारत की मूल संस्कृती के केंद्र, गुरुकुल और गौशालाओं के निर्मान के साथ ही वेद पठन-पाठन को बढ़ावा दिया भारती परंपराओं के अनुकूर, शिक्षा पधती वाले, डीएवी कॉलेजों की स्थापना उन्हीं की स्मृती में की गई विदेशी आक्रमनों के कारण समाज में आई कुरीतियों पर उन्होंने जम कर प्रहार किया समुद्र पार जाने का मिथक तोड़ा और विदवाओं को सम्मान दिलाया अपने विचारों को आगे प्रचारिद करने के लिए उन्होंने आरिय समाज की स्थापना की जो आज एक बड़ा आंदोलन है और एक विराट वट व्रिक्ष की तरह हम सभी को अपनी चाया प्रदान कर रहा है उनके द्वारा रचित सत्यार्थ प्रकाश की ज्यान मंजुशा हमारी चिरंतन संस्कृती को न सिर्फ भारत में बलकि विश्व में फैला रही है यह हम सबका सवभाग्य है कि महर्शी दयानंद जी का दो सौवा जयन्ती वर्ष हम सभी के लिए उनके विराट विचारों को अधिक से अधिक लोगों तक ले जाने और उनसे प्रेरणा लेकर राष्टर निर्मान में एक जुठ होकर योगदान देने का सुवसर है